दुर्जनपूर कंड के सिकार जैप्रकास पाल का स्राद कर्म सनिवार को गमगीन माहौल के बीच किया गया सुलवाती दिनों में इस मामले को हाई प्रोफाइल बनाने वाले किसी भी दल अथवा पार्टी के नेता नहीं कोंचे इसको लेकर गाउ में तैनात पुलिस के जवानों को रहत मिली कुटी की दुकान हमंटन के लिए 15 अक्टूबर को आयोजी खुली वैठक में विबाद हुआ था दौरान हुई फाइडिंग में जैप्रकास पाल गामा की गोली लगने से जैप्रकास पाल गामा की मौत हो गई थी घटना के बाद यह मामला हाई प्रोफाइल हो गया लेकिन यह मामला हाई प्रोफाइल होने के बाद इस मामले में रिटायर पोजी धिरेंडर प्रदाप सि 25 अग्याद के खिलाप केस दर्ज गवा तिलहाँ सभी नामजद्व कुछ अग्याद गिरहतार कर जेल जा चिके हैं शुरवे दिल सनीवार को गामा का स्राद पर्म हुआ इस दवरान गामा की पत्नी धर्म सीला के साथ ही परिवार के अन्य लोगों के आखों में आशु जरकता रहा घटना के बीच से ही घर पर तैनात पुलिस के जमान सनीवार को पुरी तरह से इलर्ट रहे दोपहर बात पहुँचे धननगर महासभा के राष्ट्री अध्यक्ष जेपी धननगर जिलप अध्यक्ष रमेश पाल सुस्मा पाल आदी ने पहुँचकर सोक संवेदना जताई रिटायर हो गए सस्पेंड एसाई सदानंद रिवती नौकरी के अंतिम पड़ाओ पर बहुच चुके रिवती ताने वा तैनात एसाई सदानंद ज्यादो सेवान रिवित होने से सोला दिनों पहले ही निलंबित हो गए सनीवार को वो भारी मन से रिटायर हो गए